Hello my dear students, कैसे हैं आप सब? Welcome to the Doubtnut and स्वागत है आप सभी का आपकी साइंस की क्लास में। आपको पता है मेरा नाम हिमानी है एंड मैं हूं आपकी फिजिक्स की मेंटोर, जो कि आपको बहुत दिनों से हम लोग gravitation के ऊपर चर्चा कर रहे थे और gravitation के बारे में बहुत कुछ डिस्कशन कर रहे थे। क्या हमने स्टार्ट किया कि हमारे जो न्यूटन बाबा हैं वो क्या कर रहे थे, ऐसे ही पेड़ के नीचे बैठे हुए थे और उनके दिमाग में आया ओहो ये एप्पल सर पे गिर रहा है, मतलब इसके पीछे कोई फोर्स लग रहा है। पर हमने ये भी डिस्कस किया था ऐसा कुछ है नहीं कि ये कि एप्पल गिरा और न्यूटन बाबा के दिमाग में टन से एक घंटी बजी और उन्होंने gravitation की खोज कर दी, बिल्कुल भी नहीं। ये बहुत टाइम से प्लैनेटरी मोशन या फिर अर्थ के टुवर्ड्स जो आ, कोई भी फोर्स लगता है या फिर मून किस तरीके से घूमता है उसके ऊपर स्टडी कर ही रहे थे बहुत टाइम से। पर जिस टाइम इनके ऊपर एप्पल गिरा उनके टाइम में उस टाइम इनके ऊपर एक स्ट्राइक करा, एक आइडिया ऑफ gravitation. किसका? ये gravitation का आइडिया स्ट्राइक तब ही करा था, उससे पहले ये उसके ऊपर काफी टाइम से सोच रहे थे। तो ये स्टोरी बन गई कि भाई एप्पल गिरा और टन से घंटी बजी और gravitation की खोज हो गई और ये है आपके सामने फिजिक्स। नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। तो हमने क्या पढ़ा, लास्ट कुछ तीन क्लासेस कर लिए हमने। तीन क्लासेस में हमने पढ़ा कि कोई भी यूनिवर्स में दो बॉडी क्या करती हैं, क्या करती हैं, फोर्स लगाती हैं। क्या लगाती हैं? ओ, हाँ जी, फोर्स लगाती है कोई भी दो बॉडी एक दूसरे पे। कितना? जी, कितना? G M one M two upon R square, जिसमें से एम वन और एम टू दोनों बॉडीज का मास है और आर क्या है, उन दोनों बॉडीज के सेंटर टू सेंटर का डिस्टेंस है। ठीक है, ये फोर्स के बारे में पढ़ा और बड़े जी के बारे में कुछ डिस्कशन किया कि ये कांस्टेंट होता है हर जगह। कहाँ? हर जगह कांस्टेंट होता है। फिर उसके बाद हमने छोटे जी के बारे में डिस्कशन किया जिसकी वैल्यू हमने करी G M upon R square, जिसमें ये जो जी है वो डिपेंड करता है किसी भी प्लैनेट के ऊपर। किसके ऊपर? किसी भी प्लैनेट के मास और रेडियस के ऊपर। और अगर तुम प्लैनेट चेंज कर दोगे तो उसका मास चेंज हो जाएगा और उसकी रेडियस भी चेंज हो जाएगी। तो ये था वेरिएबल। ये कैसा था? सेम हर जगह, और ये variable planet to planet. Earth के अगर आसपास रहोगे, थोड़ी सी ऊपर थोड़ी सी नीचे रहोगे तो ये वैल्यू चेंज हो जा, चेंज नहीं होगी, अदरवाइज ये वैल्यू चेंज हो जाएगी। फिर थर्ड क्लास में क्या डिस्कस किया? थर्ड क्लास में हमने वेट वर्सेस मास इन दोनों चीजों के बारे में डिफरेंस किया और हमने कहा कि ये दोनों सेम नहीं होते। अब, अब तुमसे कोई वेट पूछेगा तो तुम न्यूटन में बताओगे और मास पूछेगा तो केजी पे बताओगे, और अगर तुमसे किसी ने वेट पूछेगा तो पहले बोलोगे कौन से प्लैनेट पे बताऊं, पहले मुझे प्लैनेट बताओ, मैं मून पे वन बाई सिक्स टाइम हल्का हूं, मुझे बताओ मून पे बताना है या अर्थ पे बताना है, ठीक है। और किस चीज के बारे में डिस्कस किया था, equation of motion, equation of motion. तो ये था बच्चे आपका पूरा gravitation का चैप्टर जो आपके CBSE के सिलेबस के अकॉर्डिंग था। एक चीज हमारे पास उस सिलेबस में से बच रही है, वो क्या है, केपलर्स लॉ। क्या है वो? वो है केपलर्स के लॉ। केपलर्स ने कौन कौन से लॉ दिए थे। अब न्यूटन की बातें खत्म हो गई, अब आ रहा है कि केपलर ने क्या क्या बातें कही थी, ठीक है, उनको पढ़ लेते हैं। हालांकि ये CBSE में नहीं है लेकिन आपकी एनसीईआरटी में दी हुई है, तो I would suggest कि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब केपलर के लॉ से पहले सबसे पहले ये देखो, इतने साल पहले वन फोर्टीज में आया था ये। क्या था हमारे पास, एक थ्योरी दी थी किसने, एरिस्टोटल ने दी थी। क्या थ्योरी दी थी कि earth is the centre of the universe. क्या कहा था कि अर्थ तो है बीच में और पूरी दुनिया उसके चक्कर लगा रही है, चाहे वो सन मून चाहे कोई भी हो। ये थ्योरी वन फोर्टीज में एरिस्टोटल ने दी थी, ठीक है। ये थ्योरी एरिस्टोटल ने तो दे दी, उसके बाद क्या किया, लेकिन 1543 में कौन आया, कॉपरनिकस। कॉपरनिकस आए ने क्या कहा, उसने कहा कि अर्थ नहीं है सेंटर, मतलब अर्थ को सेंटर मानने का मतलब क्या है, जियोसेंट्रिक थ्योरी। जियो का मतलब क्या है, अर्थ को सेंटर माना है। जबकि कॉपरनिकस ने क्या बोला, उसकी थ्योरी का नाम क्या था, हेलियोसेंट्रिक थ्योरी। क्या था कि sun is the centre of our solar system. क्या है कि सन बीच में है और बाकी दुनिया उसके चारों ओर चक्कर लगा रही है। ये बात किसने कही थी, कॉपरनिकस में। फिर 1588 देख रहे हो, कम से कम 40 साल का अंतर आ गया। फिर 40 साल बाद एक बंदा आया कि टाइको ब्रेक नाम का, टाइको उसकी क्या था, टाइकोनिक सिस्टम। क्या था, moon as orbiting earth and planet as orbiting the sun. उसने ये थ्योरी दी थी कि जो मून है वो तो अर्थ के चारों ओर चक्कर लगा रहा है और जो प्लैनेट्स हैं वो सन के चारों ओर ऑर्बिट कर रहे हैं। तो मतलब कि इसकी और इसकी थ्योरी बिल्कुल सही थी, लेकिन अभी तक कोई सपोर्ट नहीं मिला था इनकी थ्योरीज को। इतना कुछ ये बोले जा रहे थे, बोले जा रहे थे, लेकिन किसी ने इसको सपोर्ट सिस्टम नहीं दिया। फिर हमारे 1609 में आए गैलीलियो। कौन आए, गैलीलियो। गैलीलियो ने क्या बोला कि मेरे पास एक टेलीस्कोप है, मैंने टेलीस्कोप से देखा है कि जो ये हेलियोसेंट्रिक थ्योरी है ना कॉपरनिकस की, ये बिल्कुल सही है।
क्या है कि ये जो हेलियोसेंट्रिक मतलब सन बीच में है और सारे प्लैनेट इसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं एक ऑर्बिट में, यानी कि एक रास्ते में, वो बात बिल्कुल सही है। लेकिन इन जो प्लैनेट्स के घूमने के लॉज हैं वो किसने दिए? वो 1619 में हमें केपलर ने दिए। केपलर से पहले ये लॉ किसी ने नहीं दिए। मतलब केपलर देख रहे हो कितनी बाद में आया था, लेकिन फिर भी फेमस हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि इसने लॉ दे दिए। बल्कि असली आदमी कौन था? गैलीलियो। उसने तो टेलीस्कोप से देख के बता दिया कि कौन सी थ्योरी सही थी। ये जो प्लो, प्लो, ये, ये जो हमारा पहला एरिस्टोटल और ये सब, ये टाइको ब्राहे, ये सब आए थे, ये सब बेकार है, सब बेकार है। और जबकि ये जो हमारा गैलीलियो था, ये जो टाइको ब्रे है, इसका ही असिस्टेंट था। असिस्टेंट बनते बनते इसने इसको गलत प्रूफ कर दिया और क्या कहा कि हमारी कोपरनिकस की थ्योरी बिल्कुल सही है कि हमारे पास ये थ्योरी है गैलीलियो ने दी थी, और हमारे केपलर बाबा ने लॉ ऑफ प्लैनेटरी मोशन दे दिया। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया बात है। हाँ जी, ये थी कुछ हिस्ट्री कि कहाँ से लॉ स्टार्ट हुए और कहाँ की तरफ गए और एंड में किसने अपना रिजल्ट दिया। ठीक है, नेक्स्ट। अब हमारे ये केपलर बाबा हैं, इन्होंने पूरे सोलर सिस्टम के लॉज दिए हैं। कितने लॉज दिए हैं? तीन लॉज दिए हैं। किसके ऊपर? कि ये सन है और ये हमारे डिफरेंट डिफरेंट प्लैनेट हैं जो ऑर्बिट में मूव कर रहे हैं। तो इससे सबसे पहले आगे मूव करने से पहले हम क्या करते हैं, जो हमारी ऑर्बिट है ना, इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। क्या है ऑर्बिट? क्या है ऑर्बिट? दिख रहा है? चलो पेन चेंज करते हैं, कुछ लोगों को दिख नहीं रहा होगा ना। हाँ जी, तो हम कोई ऐसा पेन कर लेते हैं जो इस पे दिख जाए, रेड। ठीक है, ऑर्बिट, ऑर्बिट की डेफिनेशन होगी the path in which planets move around sun is called क्या? ऑर्बिट। क्या कहलाता है ऑर्बिट? जिस पाथ में, जिस रास्ते में ये सारे प्लैनेट मूव कर रहे हैं सन के चारों ओर, उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? ऑर्बिट कहते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात है। आओ चलो पहले लॉ से शुरू करते हैं, फिर दूसरा लॉ पढ़ेंगे, फिर तीसरा लॉ पढ़ेंगे, फिर उसके बाद इनका थोड़ा थोड़ा ना विजुअलाइजेशन देखेंगे। पहले पीपीटी में पढ़ लेते हैं एक्चुअल में ये लॉ होते क्या है। क्या है पहला लॉ? क्या कहता है? पहला लॉ स्टेट करता है the orbit of a planet. Orbit का मतलब मैंने आपको बता दिया, पाथ इन विच जो प्लैनेट है वो सन के अराउंड घूम रहा है। ये हमारे केपलर बाबा आ गए।
ठीक है, क्या कह रहा है? Orbit of a planet is an ellipse with the sun at one of its foci. बाकी चीजें तो आपको बिल्कुल नॉर्मल सी लग रही होंगी, हाँ जी ये क्या है, लेकिन आपको ये दोनों वर्ड्स थोड़े अजीब लग रहे होंगे कि क्या है। इस लाइन का मतलब क्या है कि जो हमारे ऑर्बिट ऑफ द प्लैनेट है वो है इलिप्स की शेप में है और वो सन क्या है उसके एक फोकाई पे है। तो पहले इलिप्स क्या है और सन क्या है ये समझ लेते हैं, और फोकाई क्या है ये समझ लेते हैं। क्या है, अगर आप एक सर्कल को, ये देखो ये हमारे पास सर्कल है, इस सर्कल को इस तरीके से खींच दो, किस तरीके से, सर्कल है मेरे पास उसको इस तरीके से खींच दो तो आपके पास एलिप्स बन जाएगा। ठीक है, ये देखो इसने इस तरीके से खींचा तो ये एलिप्स बन गया, उधर खींचा तो भी एलिप्स बन गया। मतलब सर्कल टू एलिप्स बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सर्कल को ऐसे स्ट्रेच करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा, ऐसे स्ट्रेच करना पड़ेगा। ठीक है जी, ये बात हो गई। अब मतलब कि ये तो हमारे पास सर्कल है, क्या है सर्कल का मतलब, अगर ये इसका सेंटर है, ये सेंटर सी है और मैं इससे ऐसे लाइन ड्रॉ करती हूँ तो ये जो सारे डिस्टेंस होंगे, सारे डिस्टेंस होंगे ये सभी आर कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, आर कहलाएंगे। लेकिन अगर मैंने इसको स्ट्रेच करके इलिप्स बना दिया है, क्या बना दिया है, इलिप्स बना दिया है, तो अब आप देखोगे ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस अलग होंगे और ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस अलग होंगे। जैसे सेंटर का सिर्फ, सर्कल का सिर्फ एक ही सेंटर होता है, क्या होता है, एक ही सेंटर होता है। इलिप्स के सेंटर नहीं होते, क्या होते हैं, दो फोकस होते हैं। और फोकाई किसे बोलते हैं, फोकाई किसे बोलते हैं, फोकाई उसी को बोलते हैं जो फोकस का प्लूरल फॉर्म होता है। क्या होता है, फोकस का प्लूरल फॉर्म को बोलते हैं। मतलब कि सेंटर का, सर्कल का सेंटर होता है और इलिप्स के दो फोकाई होते हैं। अब कैसे है ये फोकाई, इस तरीके से है ये फोकाई कि अगर हम किसी भी पॉइंट से, किसी भी पॉइंट से हम क्या लें, क्या लें, मान लो मैंने इस फोकस से इस पॉइंट पे डिस्टेंस लिया और ये डिस्टेंस लिया, दो पॉइंट, और मैंने इससे ये डिस्टेंस लिया और ये डिस्टेंस लिया, मैंने ये डिस्टेंस लिया, ये डिस्टेंस लिया। या फिर मैं ऐसे कह दूं, किस तरीके से कह दूं कि मैंने कोई एक पॉइंट लिया ए, मैंने एक पॉइंट लिया ए, इसकी लेंथ पहले फोकाई से, ये पहला फोकाई है और ये दूसरा फोकस है, इसकी लेंथ पहले फोकस से और दूसरे फोकस से L1 और L2। और मैंने एक और पॉइंट लिया B, इसकी लेंथ पहले फोकाई से, इसकी लेंथ दूसरे फोकाई से, L3 L4। तो इलिप्स क्या कहता है, L1 plus L2 is equals to L3 plus L4 always.
ऐसे आपने जो ये ए और बी पॉइंट माना, इसी तरीके से आप कोई भी पॉइंट इस पूरे इलिप्स पे मान सकते हो और उसके लिए भी ये सारी चीजें कह सकते हो। ये पूरा नहीं बनाया हमने तो ये पूरा बना देते हैं, ये, ये है एल फोर। या फिर अगर मैं सी पॉइंट कोई ले लूं, उसका एक फोकस से लेंथ ले लूं, उसकी एक और फोकस से लेंथ ले लूं, कोई भी ले सकती हूं ना, उसकी एक और लेंथ ले लूं इस पॉइंट से, सी पॉइंट से, इसको एल फाइव और एल सिक्स बोल दूं, तो ये जो है अब क्या हो जाएगा, अब क्या हो जाएगा, ये equal to L five plus L six भी होगा, ये ट्रू होगा ऑलवेज। ठीक है, ये थी हमारी इलिप्स की बातें कि इलिप्स में सेंटर नहीं होता, फोकाई होता है, और सर्कल में सेंटर होता है, और इलिप्स के दो फोकस होते हैं, पहला और दूसरा। और जो इलिप्स की जो डिस्टेंस जैसे सेंटर से आर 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 होता है, ये सेम होता है, सेम नहीं होता, इसके फोकस से किसी एक पॉइंट के डिस्टेंस का सम इस तरीके से होता है। किस तरीके से, किस तरीके से होता है, इस तरीके से होता है। ठीक है, क्लियर है ये बात। फोकस और सेंटर बिल्कुल क्लियर है। इसका मतलब है कि ये जो पॉइंट है ये क्या कहता है कि जो ऑर्बिट है किसी भी प्लैनेट का सन के अराउंड, वो कैसी शेप का है, इलिप्स शेप का है। मतलब सर्कल की जगह सन के चारों ओर वो इलिप्स में घूम रहे हैं और सन उसके एक फोकाई पॉइंट पे है। दो फोकाई पॉइंट होते, दो फोकस होते हैं ना इलिप्स के, उनमें से किसी एक फोकस पे सन ठहरा हुआ है। कैसे? ये हमारा इलिप्टिकल ऑर्बिट है, मान लो ये अर्थ है और हमारा सन, ये फोकस वन था, ये फोकस टू था, हमारा सन जो है वो इन दोनों में से किसी भी एक फोकस पे है। पहला पॉइंट ये कहता है। लॉ वन क्या कहता है? Sun is at one of the foci of ellipse, one of the foci of ellipse. और हमारा ऑर्बिट कैसा है सन के चारों ओर? इलिप्स का, इलिप्स शेप का है। ये दो मेन पॉइंट पहले लॉ से पता चलते हैं। कैसे कि हमारा क्या है, ये इलिप्स है, ये कोई भी प्लेनेट ए है, ये क्या है, ये इलिप्स शेप में इस पे घूम रहा है और हमारे पास दो फोकस पॉइंट है, फोकस पॉइंट कुछ भी एफ और एफ, और सन को हमने किसी भी एक फोकस पॉइंट पे रख दिया। ये कहता है हमारा लॉ वन। क्लियर है ये बात? चलो फिर नेक्स्ट लॉ की तरफ मूव ऑन करते हैं।
नेक्स्ट लॉ क्या कहता है, क्या स्टेट करता है? स्टेटमेंट पढ़ते हैं फिर बाद में उसे समझने की कोशिश करेंगे। क्या कहता है? The line joining the planet and the sun sweeps equal area in equal interval of time. क्या कह रहा है कि जो लाइन ज्वाइन कर रही है सन और प्लैनेट को, क्या करती है? इक्वल एरिया स्वीप करती है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। क्या मतलब है इसका मैम? इसका ये मतलब है, मान लो सन इधर है और अर्थ इधर है, मैंने इसको उन दोनों लाइनों को ज्वाइन कर दिया। ये क्या है? सेकंड लॉ स्टेट कर रहा है जो मैं आपको समझाने वाली हूं। क्या स्टेट कर रहा है कि मैंने सन और अर्थ को ज्वाइन कर दिया इस तरीके से एक लाइन में। मान लो आधे घंटे बाद अर्थ यहां पहुंचती है, कितने मिनट बाद? तीस मिनट बाद या आधे घंटे बाद, तो मैं इसको भी ज्वाइन कर लूंगी। ये जो एरिया है इसको मैं नाम दे देती हूं ए वन, ठीक है। अब मैं ये कह रही हूं अर्थ दोबारा आधे घंटे बाद, पेन चेंज करके बताऊंगी। चलो येलो नहीं, कौन सा कलर लेते हो? चलो ग्रीन कलर लेते हैं। चलिए मैं कह रही हूं अब आधे घंटे बाद तीस मिनट बाद ही अर्थ यहां आ जाती है, अर्थ यहां आ जाती है। अब मैं इसकी लाइन ज्वाइन कर लूंगी, पहले कहां थी? यहां थी, अब यहां आ गई। तो ये जो इक्वल होगा, ये जो एरिया होगा, इसको मैं ए टू कह देती हूँ। और ये लॉ क्या स्टेट करता है, ये दोनों area A one will be equals to A two. यही ये लॉ स्टेट करता है कि जब हमारी अर्थ जो है, जब हमने लाइन ज्वाइन कर दी सन और अर्थ के बीच में एक स्ट्रेट लाइन ज्वाइन कर दी, तो हमारा जो एरिया स्वीप करेगा, ये जो एरिया कौन सा, ये वाला एरिया जो हमारी अर्थ स्वीप करेगी वो इक्वल होगा in equal interval of time. ये जो टाइम है कौन सा, आधा घंटा, ये इंपॉर्टेंट है। अगर मैं यही बात कह दूं कि अर्थ यहां पर है, अर्थ यहां पर है और एक घंटे बाद अर्थ यहां आ जाती है, कितने, वन आवर बाद अर्थ यहां आ जाती है, तो ये जो एरिया होगा, और मैं दोबारा कह दूं उसके एक घंटे बाद अर्थ यहां आ जाती है, ये भी वन आवर का डिस्टेंस है, तो ये जो एरिया होगा, क्योंकि टाइम सेम है, मैं इसको ए थ्री कह दूं, इसको ए फोर कह दूं, तो ये दोनों एरिया भी इक्वल होंगे, A three is equals to A four. ये दोनों एरिया भी इक्वल होंगे क्योंकि इन दोनों में टाइम सेम है। इन दोनों का टाइम कितना है, वन आवर, और इन दोनों का टाइम कितना है, थर्टी मिनट्स। पर ये नहीं हो सकता A one will not be equal to A three और not equals to A one will not be equals to A four, या फिर A two will not be equals to A three और A two will not be equal to A four. क्यों? क्योंकि इन दोनों का टाइम सेम नहीं है। टाइम सेम होना बहुत ही जरूरी है। ठीक है, क्या कहा मैंने कि टाइम सेम होना जरूरी है, इसीलिए A one will not be equal to A four या A one will not be equals to A three या A two will not be equals to A four या A four will not be equals to A three और A two will not be equal to A three. क्यों? क्योंकि टाइम जो टाइम जो टाइम इंटरवल है it is not same, not same. यही चीज आपको सेकंड लॉ बताती है। क्लियर है? चलो ये जीआईएफ देखो, जितना ये देखो ये है, मान लो ये थर्टी मिनट्स है, ये भी, ये कितना है ट्वेंटी मिनट्स है। मैं फिर कह रही हूं कि ये फिर से थर्टी मिनट्स है, ये फिर ट्वेंटी मिनट्स का इंटरवल है। मैं बस इतना कह रही हूं कि पहले क्या करा, थर्टी मिनट का इंटरवल लिया, फिर ट्वेंटी, फिर थर्टी, फिर ट्वेंटी। तो ये वाला जो एरिया है, मान लो मैं इसको A one, A two, A three और ए फोर ले दूं, ठीक है, इन सबको मैंने A one, A two, A three, A four ले दिया, तो A one will be equals to A three क्योंकि ये थर्टी मिनट्स है और ये थर्टी मिनट्स है, and A two will be equals to A four क्योंकि ये ट्वेंटी मिनट्स इंटरवल में है और ये थर्टी मिनट्स इंटरवल में है। क्लियर है ये बात? ये चीज ध्यान में रखनी जरूरी है कि टाइम इंटरवल जितना सेम टाइम इंटरवल होगा उसी में जो एरिया स्वीप करेगा वो इक्वल होगा। और A one will not be equals to A two in this case and A one will not be equals to A three will not be equals to A four. ये भी ध्यान रखना है, क्यों? क्योंकि हमारे पास टाइम इंटरवल सेम नहीं है। ठीक है, क्लियर है सेकंड लॉ? जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए कि क्लियर है या नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद केपलर का थर्ड लॉ क्या कहता है? The cube of the mean distance of the planet. अब बच्चे ये देखो, ये जो प्लैनेट है, मैं कह दूं इतनी, इस टाइम तो इसका डिस्टेंस आर वन है, लेकिन इधर अगर अर्थ आ गई तो ये are to होगा, क्योंकि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस तो सेम नहीं है, क्योंकि हमारा जो अर्थ है वो एलिप्स में घूम रही है। अगर सर्कल में घूम रही होती तो ये सारे डिस्टेंस सेम होते, लेकिन अब किस में घूम रही है? एलिप्स में घूम रही है। तो ये जो डिस्टेंस है आर वन, are to या फिर ये आर थ्री, ये सेम नहीं होंगे। तो ये क्या कह रहा है, इसका एवरेज ले लो। क्या ले लो? एवरेज ले लो। इसीलिए क्या ले लिया? मीन, यानी कि एवरेज।
क्या लेना है? Average. Average distance of the planet from sun is, जो प्लैनेट का सन से जो एवरेज डिस्टेंस है, it is proportional to the square of its orbital time period. Orbital time period का मतलब क्या है? ऑर्बिटल टाइम पीरियड का मतलब है अगर अर्थ ए पॉइंट से घूमकर ए पॉइंट पर ही वापस आ जाए, एक पूरा ऑर्बिट, एक पूरा ऑर्बिट करने में, मतलब एक बार पूरे सर्कल में या एलिप्स में घूमने के लिए कितना टाइम लगता है? मान लो टी टाइम लगता है। जैसे अर्थ का टी कितना है? 365 डेज है। एक 365 डेज में ही वो एक राउंड पूरा करती है, सन के चारों ओर एक राउंड पूरा करती है। इसी तरीके से ये जो टी किसी भी प्लेनेट का है वो क्या होगा? क्यूब का मीन डिस्टेंस का क्यूब होगा। मीन डिस्टेंस में मान लेती हूं आर होगा। और क्या है कि हमारे पास जो ऑर्बिटल पीरियड, ऑर्बिटल पीरियड वो कितना होगा? Capital T. तो ये क्या कह रहा है? ये लॉ कहता है कि जो हमारा cube of mean, cube of mean distance या फिर एवरेज, या फिर average distance R cube is equals to T square होगा। ठीक है, ये बात क्लियर है, ये बात कि हमारा जो R cube will be is equals to T square. ये था हमारे पास थर्ड लॉ। तीनों लॉ हो गए, अभी तीनों लॉ को रिवाइज करते हैं। ठीक है, अब कैसे करेंगे? एक बहुत अच्छी थ्री डी एनिमेशन है मेरे पास, उसी से हम इन तीनों लॉ को रिवाइज करेंगे। एक बार कंप्यूटर जी आप इनके लिए वो थ्री डी इमेजेस लगा दीजिए। हाँ जी, ये मोज़ेक। हाँ जी, ये क्या है बच्चों? ये आपका प्लेनेट, ये आपका सोलर सिस्टम है। देखो ये इस तरीके का थ्री डी व्यू होता है कि हमारा जो सन है उसके चारों ओर देखो इतने स्लो मोशन में चलते हुए दिख रहे हैं ये किसी को। ये जुपिटर तो बहुत ही स्लो चल रहा है और ये सैटर्न और भी स्लो चल रहा है। अगर मैं इसको जूम कर दूंगी तो अर्थ भी दिख जाएगा। देखिए, हाँ जी, ये देखो, ये रहा मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स। इस तरीके से ये जो हमारा एलिप्टिकल ऑर्बिट है, इसी तरीके से हमारे जो है सारे प्लैनेट्स किस तरीके से मूव कर रहे हैं इसके चारों ओर, ये देखो इस तरीके से मूव कर रहे हैं। आ, इस पे ड्रॉ कर देती हूँ। हाँ जी ठीक है, कहाँ कर रही है? ये रहा अर्थ, ये देखो अर्थ चल रही है, चल रही है ना ये अर्थ। उसके बाद इसी तरीके से वीनस, मरकरी, मार्स और ये हमारा पूरा का पूरा सोलर सिस्टम है। कैसे है हमारा पूरा पूरा सोलर सिस्टम?
ठीक है, दिख रहा है सबको? हाँ जी, ये देखिए, ये आपका पूरा सोलर सिस्टम है जिसमें सन तो किसी एक फोकस पे, ये देखो, ये अगर तुम इलिप्स को अगर और जूम कर दोगे तो सन किसी एक फोकस पे है और बाकी सारे प्लेनेट इसी तरीके से इसके चारों ओर घूम रहे हैं। ठीक है, ये है हमारा सोलर सिस्टम। अब इसमें हमारे पास केपलर का पहला लॉ क्या है, ये देख लो। केपलर का पहला लॉ है कि दो फोकस पॉइंट है अगर हमारे इलिप्स के, जो हमारे जो सारे प्लेनेट मोशन है, पहली बात पहले लॉ ने कही थी कि जो हमारा ये जो इलिप्टिकल पाथ है इसमें मूव करते हैं सारे के सारे प्लेनेट, किसमें मूव करते हैं? इलिप्टिकल पाथ में मूव करते हैं। और इलिप्स की क्या चीज होती है? दो फोकस पॉइंट होते हैं और सन हमारा किसी एक फोकस पॉइंट पे हमें मिलता है। ठीक है, अगर इस तरीके से देखना चाहो तो इस तरीके से भी देख सकते हो कि सन यहाँ पर है इस वाले फोकल पॉइंट पे, तो हम या फिर इस पे, किसी पे भी हो सकता है, नेसेसरी नहीं है, किसी पे भी हो सकता है। और जो हमारे प्लैनेट है वो इस तरीके से इसके चारों ओर रिवॉल्व कर रहे हैं। सेकंड लॉ क्या कहता है ये भी देख लेते हैं। सेकंड लॉ क्या कह रहा है? सेकंड लॉ कह रहा है ये जो एरिया है, ये जो एरिया है, मान लो अब मेरी तरह इन्होंने अगल बगल में ये एरियाज नहीं लिए हैं, क्या लिए हैं कि मान लो इन्होंने थर्टी मिनट्स यहाँ ले लिए, थर्टी मिनट्स इस साइड ले लिए, तो ये जो एरिया स्वीप करेगा in equal interval of time by the planet, मान लो ए टू और ए वन, ये दोनों एरिया इक्वल होंगे। ये आपको देखने से लग रहा होगा कि इक्वल नहीं है, लेकिन अगर आप इनका एरिया कैलकुलेट करोगे तो ये इक्वल ही आएंगे। मतलब क्या कि जो line joining the sun and earth, sun और अर्थ को जो लाइन ज्वाइन कर रही है और उसका इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम ले लो, कहीं पर भी, कहीं पर भी ले लो, तो क्या होगा, ये एरियाज इक्वल आएंगे, ये A two will be equals to this A one. इस तरीके से भी देख लो, समझ आई ये बात? ये देखो कितना प्यारा जीआईएफ है जिससे अच्छे से समझ आ जाएगा कि ये एरिया और ये एरिया एकदम इक्वल होते हैं। ठीक है, थर्ड लॉ एक बार रिवाइज कर लेते हैं। थर्ड लॉ क्या कह रहा है? थर्ड लॉ ने क्या कहा था?
क्या कहा था थर्ड लॉ ने कि जो हमारा मीन रेडियस है, मतलब बहुत सारी रेडियस आ जाएंगी अगर सन से आप किसी भी प्लैनेट को देखोगे तो जो मीन रेडियस होगा, जितनी अलग अलग हमारे पास, जितनी भी अलग अलग हमारे पास क्या होंगी, सारी रेडियस होंगी। एक तो मीन रेडियस लेना है, उसका क्यूब कर दो, आर क्यूब किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, जितने टाइम में ये पूरा एक, ये जो प्लैनेट है एक पूरा का पूरा सर्कल कंप्लीट करके आएगा। मान लो मैं यहां से शुरू करती हूँ, यहां से, अब ये जो प्लैनेट है जितनी देर में इसी पॉइंट पर घूम के आएगा वो वाला पॉइंट टी ले लिया, ठीक है, आ गया अब इधर, बस इधर आ गया, बस यही टाइम टी है, जब शुरू किया था उससे लेके खत्म किया, यही टाइम टी है आपका। यही कहलाता है कि हमारा जो एक जो हमारा टी, सॉरी आर क्यूब होगा, जो मीन रेडियस होगी, it will be proportional to time का स्क्वायर जो इसके ऑर्बिट का होगा। ठीक है, एक बार फिर से देख ले सोलर सिस्टम। सोलर सिस्टम बढ़िया लग रहा था। सोलर सिस्टम में क्या था, ये देखो, ये हमारा सन है, हमें जुपिटर दिख रहा है, सैटर्न दिख रहा है, यूरेनस दिख रहा है और नेपच्यून दिख रहा है। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम कर दूंगी तो मुझे क्या क्या दिखने लगेगा, ये रहा सन, ये रहा इलिप्टिकल ऑर्बिट। सबसे पहले मरकरी घूम रहा है इलिप्टिकल पाथ में, सर्कल तो नहीं है, और सन किसी ना किसी एक फोकाई पे है। अब देखो वीनस भी घूम रहा है और हमारी अर्थ भी इसी ऑर्बिट में घूम रही है। बिल्कुल क्लियर होगी ये चीज, ठीक है। सो कंप्यूटर जी मेरी पीपीटी फिर से लगा दीजिए। सो, मुझे I hope कि आप सभी को ये केपलर्स के तीन लॉ समझ में आ गए होंगे। पहला लॉ फिर से देख लेते हैं, बस तीन, दो तीन मिनट में फटाफट रिवाइज करके फिर रैप अप करते हैं, ठीक है। पहला लॉ क्या कहता है कि हमारे जो ऑर्बिट हैं, हमारे जो ऑर्बिट हैं वो इलिप्स में है। सारे जो भी प्लैनेट जिस ऑर्बिट में घूम रहे हैं वो इलिप्स में है और सन उस इलिप्स के एक फोकस के पॉइंट पर है। दो फोकस होते हैं इलिप्स के, किसी ना किसी एक फोकस पे हमारा सन है। और दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है, the line joining the planet and the sun sweep equal areas in equal interval of time. मतलब अगर आप इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम लोगे तो हमारा जो प्लैनेट है वो इक्वल एरिया स्वीप करेगा। और तीसरी चीज क्या है, the cube of the mean distance of the planet from the sun is proportional to the square of its orbital period. ये भी बिल्कुल क्लियर बात है।
ठीक है बच्चों, समझ आई ये बात? ठीक है, सो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में किसी और चैप्टर में जो कि हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट। तो अभी के लिए आपका gravitation चैप्टर यहीं पे खत्म होता है, ये आपका लास्ट टॉपिक था एंड यहाँ पर आपका पूरा का पूरा gravitation चैप्टर का सिलेबस खत्म हो गया है। सो, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको कुछ क्वेश्चंस कराऊं तो आप ज़रूर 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 कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। अगर मुझे इतनी रिक्वेस्ट आई तब ही मैं क्वेश्चन का सेशन लूंगी, अदरवाइज क्वेश्चन का सेशन कराने का कोई फायदा नहीं है, है ना। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स भर दो ताकि मैं फिर से आप लोगों के लिए पूरे gravitation चैप्टर के सिर्फ क्वेश्चंस का एक क्विज लेकर आ जाऊं और हम उसे करें। So thank you so much for watching, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you.